Hello and welcome you all to beat the street. Annual report analysis में आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक और यूनिक कंपनी जिसका नाम है बिरला सॉफ्ट कंपनी। इसका जो पूरा जो पायोनियर है वो सी के बिरला ग्रुप ने इसे बनाया है और आज हम डिस्कस करने वाले हैं इसमें हुए मर्जर के बारे में और साथ ही साथ बिजनेस की अंडरस्टैंडिंग लेंगे डिटेल्ड और मैनेजमेंट को समझेंगे कि आगे आने वाला बिजनेस कैसा होगा। तो आज वीडियो को एंड तक देखें और समझें सी के बिरला ग्रुप की कंपनी बिरला सॉफ्ट के बारे में। सबसे पहले अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो बिरला सॉफ्ट जो कंपनी है, सॉफ्ट का जो यहाँ पर जो कनेक्शन है वो ये है कि बिरला सॉफ्टवेयर बनाने की काम करती है। सी के बिरला ग्रुप की कंपनी का जो 2019 में के पी I T के साथ अभी मर्जर हुआ था, जो मैंने यहाँ पे हाईलाइट किया हुआ है, आप देख सकते हैं साफ साफ कि यहाँ पर ये जो सी के बिरला की जो ग्रुप है उसके साथ यहाँ पर के पी I T का जो टाई अप हुआ वो 2019 में हुआ था। इससे पहले क्या करती थी कंपनी, 1995 में ही एस्टेब्लिश हो चुकी थी। सी के बिरला ग्रुप अपने आप में एक बहुत बड़ा जाना माना ग्रुप है इंडिया में, बट वो पहले क्या काम करती थी, ट्रेडिशनल काम करती थी जिसमें लीगेसी बिजनेस शामिल है। 2015 में, 2015 तक, उन्नीस सौ पचानवे से 2015 तक उनका जो मेन सोर्स ऑफ रेवेन्यू था वो था जनरल इलेक्ट्रिक करके कंपनी है, जो कि आप जानते हैं बहुत ही बड़ा उनका सेल्स था। 50% ऑफ द सेल्स अगर जो हम सॉफ्टवेयर के बिजनेस की बात करें तो जनरल इलेक्ट्रिक से आता था। बट जनरल इलेक्ट्रिक धीरे धीरे अपना मार्केट शेयर जो ना ऑल अराउंड वर्ल्ड में जनरल इलेक्ट्रिक का बहुत बड़ा नाम था in terms of General Electric अपनी गाड़ियाँ बनाने के काम आती थी और उसके कारण वहाँ पर उनका मार्केट शेयर गिरता गया और साथ ही साथ इनकी जो फिफ्टी परसेंट सेल्स थी वो जनरल इलेक्ट्रिक से आती थी और उसी के साथ साथ इनका बिजनेस भी गिरता गया। इसके कारण यहाँ क्या हुआ कि बिरला सॉफ्टवेयर के पास ऐसे होराइजन बड़ा था, उनके पास बहुत सारे लोग थे, बट उनके पास जो बिजनेस था वो यहाँ पर लगातार गिरता जा रहा था और इसके चलते उन्होंने जो उनका जो ट्रेडिशनल बिजनेस था उसे जेनपैक्ट को बेच दिया और जेनपैक्ट को बेचने के बाद अब उनके पास बचा डिजिटल बिजनेस। तो डिजिटल बिजनेस क्या होता है, तो 2018 में अब ये सब चीज़ें हो चुकी थी और 2018 में डिजिटल बिजनेस केवल बचा था बिरला सॉफ्ट के पास। पर बिरला सॉफ्ट ने कहा कि यार डिजिटल बिजनेस तो हमारे पास है बट हमारे पास इतने कस्टमर नहीं है डिजिटल बिजनेस वाले। तो उन्होंने क्या किया, 2019 में बिरला ने अपने बिजनेस को के पी I T करके एक और कंपनी थी जिसके साथ मर्ज कर दिया, जहां पर बहुत सारे क्लाइंट बेस के पी I T के पास था और उनका काम था ई आर पी इम्प्लीमेंटेशन कराने वाला, जैसे कि ओरेकल हो गया, सेप हो गया, जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं उनको इम्प्लीमेंट कैसे कराया जाए कंपनी में, और बिरला का डिजिटल का काम था। तो इन दोनों ने मिलकर मर्ज किया और साथ ही साथ में अपनी डिजिटल कैपेबिलिटीज़ को बढ़ाया। और उसके बाद जो पिछले साल में पूरे साल इंटीग्रेशन चल रहा था जिसके चलते और कोरोना भी हो गया, तो उसके चलते जो चीज़ें हैं वो थोड़ी सी ऊपर नीचे होती रही, बट फिर भी कंपनी ने काफ़ी स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पोस्ट किए हैं। और उसके बाद से इस साल का जो गाइडेंस दिया गया है कॉन कॉल में, अभी मैं रिसेंट एक कॉन कॉल पढ़ रहा था बिरला सॉफ्टवेयर की, और उसमें उन्होंने इतना तगड़ा गाइडेंस दिया है जो कि इंडस्ट्री में आप कह सकते हैं कि top two company, top three companies ने दिया है, उस तरीके का गाइडेंस दिया है। और सी के बिरला ग्रुप में जो पूरा अपन अगर देखते हैं ना, अगर कोई भी सॉफ्टवेयर कंपनी या डिजिटल कंपनी को अगर हम एनालाइज कर रहे हैं, आज हम एपीएस माइंड को जब एनालाइज कर रहे थे, जब मैंने आपको अशोक सूता के बारे में बताया था जिनके कारण यार कंपनी में बहुत ब्रांड वैल्यू क्रिएट होती है, उसी तरह बिरला ग्रुप में से सी के बिरला ग्रुप की जो हेड है वहाँ से बहुत बड़ा इंटीग्रेशन और बहुत ही बड़ा नाम यहाँ पर क्रिएट किया जाएगा बिरला सॉफ्ट में। और उसके चलते अगर हम बात करें तो पूरी जो टीम है कंपनी की, जो के की जो पूरी टीम है, जिसके हम और डिटेल में अंदर घुसेंगे, हर बंदा क्या करता है और वहाँ से बहुत बड़ा ट्रैक्शन निकल के आता है। इसके अलावा के पी I T के साथ जो बिजनेस है उसमें एच आर का भी यहाँ पर मर्जन हुआ और धीरे धीरे यहाँ पे कंपनी फोकस करने लगी अपने लोगों पे, क्योंकि यार अगर किसी भी सॉफ्टवेयर कंपनी या किसी भी डिजिटल कंपनी को अगर आपको ग्रोथ देखनी है तो उनको एच आर में बहुत इन्वेस्ट करना पड़ता है। उनके जो मेन कॉस्ट होती है एम्प्लॉय कॉस्ट होती है, और उस एम्प्लॉय कॉस्ट में अगर आपका एट्रिशन रेट जो कि इनका पहले बीस पच्चीस परसेंट हुआ करता था वो गिर के दस परसेंट हो चुका है, जिसके कारण क्या होता है कि जो कैपेबिलिटीज़ है वो बढ़ती हुई नजर आती है और साथ ही साथ इनकी जो ग्रोथ है, क्योंकि यार हर हर आदमी को सिखाना पड़ता है और वो सिखाने के बाद अगर वो छोड़ के चला जाए तो उससे कंपनी को बहुत नुकसान होता है। इसके चलते अब कंपनी का जो फोकस है वो है कि ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉय यहाँ पर सस्टेन करें और ग्रोथ हो। इसके अलावा एक और जो चीज़ यहाँ पर निकल के आती है, जो के पी I T का जो बिजनेस था उसमें बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट तो थे, कस्टमर भी बहुत सारे थे, बट उनकी जो कॉन्ट्रैक्ट साइज थी वो कम थी, जिसको बोलते हैं टेल अकाउंट्स। उसके बारे में भी कंपनी ने का-, काफ़ी अच्छा गाइडेंस दिया है लास्ट कॉन कॉल में, और उसके चलते कि कंपनी के जो मेन फोकस है कि किसी एक पे डिपेंडेंट नहीं रहना है और साथ ही साथ उनका जो होराइजन है वो हर कस्टमर से एक अच्छा परसेंटेज ऑफ रेवेन्यू वहाँ से जनरेट हो, ऐसा है, ताकि ये जो छोटे-छोटे जो नॉन प्रॉफिटेबल काम है वो यहाँ पे कंपनी छोड़ के फोकस्ड काम कर सके और टॉप ट्वेंटी कस्टमर पे फोकस कर सके। तो यहाँ पर बहुत बड़ा बिजनेस निकल के आता है। अगर हम बात करें एक्टिव क्लाइंट बेस की तो 378 क्लाइंट्स जो थे उससे घट के 291 क्लाइंट्स हो चुके हैं। तो कंपनी लगातार अपने जो टेल अकाउंट्स हैं जिनसे प्रॉफिट कम होता है उनको यहाँ पर हटा, हटा रही है ताकि फोकस कर सके बड़े काम पे और अच्छे काम पे। इसके अलावा कंपनी क्लाइंट बेस की बात करें तो जेरोक्स, एसएपी, स्विस, कमिंस जैसे कंपनी के बहुत बड़े-बड़े कस्टमर हैं, जिसके कारण यहाँ पर क्या होता है ना कि जब आपके पास S A P, S A P implementation और ई आर पी इम्प्लीमेंटेशन के काम होते हैं उसमें काफ़ी बड़ी ग्रोथ आपको मिलती है, क्योंकि वो काफ़ी लंबे कॉन्ट्रैक्ट होते हैं और काफ़ी अच्छे क्लाइंट्स होते हैं, जिसके कारण आपको लगातार बिजनेस मिलता रहता है। अगर हम बात करें एग्जिस्टिंग क्लाइंट माइनिंग की, तो क्लाइंट माइनिंग यहाँ पर वर्ड यूज़ किया जाता है डिजिटल बिजनेसेस में, ताकि उसको बोलते हैं कि cross selling of the products. मतलब अगर आप मेरे से एक बिजनेस ले रहे हो, एक, एक मेरे साथ एक ट्रांजेक्शन कर रहे हो, तो मेरे साथ एक या दो और ट्रांजेक्शन करो। तो अगर हम देखेंगे तो लगातार कंपनी का जो मैनेजमेंट है वो ये बोल रहा है कि हम लगातार हम क्लाइंट माइनिंग पे फोकस कर रहे हैं ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा एग्जिस्टिंग कस्टमर से एन्यूटी रेवेन्यू ले सकें, ताकि क्या होता है ना जब इस, इस तरीके का बिजनेस होता है उसको समझने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपका एन्यूटी बिजनेस कितना होता है। अगर हम लास्ट ईयर की बात करें तो कंपनी का बोलना है कि जो उन्होंने डील विन की है इस साल में ट्रिपल एट मिलियन डॉलर की डील विन्स की है। तो आप देख सकते हैं ट्रिपल एट मिलियन डॉलर की डील विन्स बहुत ही बड़ी बात है इस कंपनी के लिए। और साथ ही साथ एक और पॉजिटिव चीज़ है कि 97% percent of the revenue, 97% percent of the deal wins है वो एग्जिस्टिंग कस्टमर्स हैं। मतलब कि वो इतना प्रॉपरली अपने जो एग्जिस्टिंग कस्टमर है, जो एग्जिस्टिंग क्लाइंट माइनिंग है, वो इतना प्रॉपर कर पा रहे हैं कि 98, 97 से 98% तक के जो कस्टमर अगले साल आने वाले हैं वो इनके इस एग्जिस्टिंग कस्टमर है। क्योंकि उसमें क्या होता है ना कि यार आपको कंफर्ट रहता है, आपको डीलिंग में बहुत कंफर्ट रहता है, और साथ ही साथ जो लोग काम कर रहे हैं उनसे आप एग्जिस्टिंग एग्जिस्टिंग ही कंपनी में आप और काम दिलवाते जाते हैं, जिसके कारण यहाँ पे ग्रोथ बहुत ही तेज आती है और बहुत फास्ट आती है, क्योंकि अंडरस्टैंडिंग में वापस टाइम वेस्ट नहीं होता है। तो ये देख सकते हैं कि एक ट्रिपल एट मिलियन डॉलर की यहाँ पर बहुत ही बड़े लेवल पे यहाँ पर डील्स विन की गई है। डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन और इमर्जिंग हॉरिजॉन्टल पे कंपनी बहुत फोकस कर रही है। और यहाँ यहाँ पर एक और मैं बात बताऊँ कि कंपनी का जो बिजनेस है वो अब हम समझते हैं तो तीन से चार हाइपर स्केलर होते हैं हर इंडस्ट्री में, जिसमें अगर हम बात करें तो Google Cloud, Amazon Web Services, Microsoft Azure और सेल्सफोर्स। हाइपर स्केलर क्या होता है कि कोई भी इंडस्ट्री को अगर हम आपको समझते हैं तो उसमें क्या होता है, चार बहुत बड़े जायंट होते हैं, या तीन या दो या तीन या चार बहुत बड़े जायंट होते हैं जो पूरा बिजनेस लेकर बैठे होते हैं और उनको छोटी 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 और चीज़ों में ज़रूरत पड़ती है। अगर आप उनके साथ वो छोटी छोटी चीज़ें अगर आप करते होते हो तो वो वो अगर थर्टी परसेंट से ग्रो हो रहे हैं तो आपका बिजनेस भी थर्टी परसेंट से ग्रो होने लग जाता है, या आपको भी बहुत अच्छी ग्रोथ मिलने लग जाती है उनके चलते, उनके जो छोटा छोटा। तो जो Google Cloud, Amazon Web Services, Microsoft Azure और सेल्सफोर्स जो कर रही है वो क्या करते हैं, अब जो लोगों का बिजनेस है, जो सॉफ्टवेयर या मतलब आप कह सकते हैं ना कि पहले आपकी खुद की कंपनी के सॉफ्टवेयर हुआ करते थे, उनको अब सबको क्लाउड में ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं और उसके चलते यहाँ पर उनका जो बिजनेस है वो करीबन तीस से चालीस परसेंट की ग्रोथ दे रहा है। वहीं अगर हम बात करें birlasoft क्या करती है, birlasoft वो जो इंप्लीमेंटेशन पार्ट है जो Google Cloud, Amazon Web Services में एक कंपनी को अगर अपनी खुद की कंपनी के एग्जिस्टिंग सॉफ्टवेयर से अगर क्लाउड में माइग्रेट करना है तो उस कराने में हेल्प करती है और इसके चलते उनको बहुत ही बड़ा कमीशन बीच में मिलता है। और इसके चलते आप यहाँ देख सकते हैं कि अगर वो यहाँ पे थर्टी परसेंट से ग्रो हो रहा है तो यहाँ पर जो कंपनी है लाइक आप कह सकते हैं हैप्पीएस्ट माइंड हो गई, birlasoft हो गई, ऐसी कंपनियाँ भी काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रही है। अगर आपने पिछले साल का अगर डेटा देखा हो तो काफ़ी बड़ा जो साइज़ है वो यहाँ पर निकल के आता है कंपनी के। और माइक्रोसॉफ्ट एज्योर के साथ सब सबसे डील हुई है। लगातार कंपनी के जो यहाँ पर है एस ए पी इंप्लीमेंटेशन के काम से 30 मिलियन से बढ़कर वो काम 100 मिलियन डॉलर तक पहुँच चुका है। और कंपनी कह रही है कि हमारे को पूरा विश्वास है, कंपनी के सीईओ का भी अभी बयान आया है जिसमें बताया है कि हमारे को पूरा विश्वास है कि आगे आने वाला जो साल है वो भी यहाँ पर बहुत ही तगड़ा होने वाला है, क्योंकि जो ग्रोथ है वो डिजिटल पार्ट से आ रही है और डिजिटल जो डिजिटल हमारा जो पार्ट है वो यहाँ पर अब क्योंकि हमने के पी I T के साथ जो मर्जर का, मर्जर का इंटीग्रेशन है वो बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है और अब हम पूरा तरीके से फोकस्ड हैं कि हमारे जो रेवेन्यू एग्जिस्टिंग रेवेन्यू में बढ़ोतरी होगी हम उससे वापस से री इन्वेस्ट करेंगे और फोकस करेंगे नए से नए बिजनेस पे लाने के लिए। हेड काउंट रेशो की बात करें तो हेड काउंट रेशो लगातार कंपनी बढ़ाई जा रही है और लो एट्रिशन रेट कंपनी के पास है जो कंपनी को एग्जिस्टिंग कैपेबिलिटीज़ को बढ़ाती है। इसके अलावा कंपनी के जो चार मेन बिजनेस है जहाँ से मेन कंपनी का जो रेवेन्यू है वो निकल के आता है, जिसमें अगर मैं पहला बात बताऊं तो वो है मैन्युफैक्चरिंग। मैन्युफैक्चरिंग में चालीस परसेंट का लमसम बिजनेस कंपनी दे रही है और वहाँ पर बहुत बड़ी बहुत बड़ी इंडस्ट्री है जो मैन्युफैक्चरिंग में अब धीरे धीरे ट्रांसफॉर्म होती हुई नजर आ रही है। अभी भी थोड़ी कंपनी ट्रांसफ़र हो चुकी है बट और बहुत सारी कंपनीज हैं जो यहाँ पर अब ट्रांसफॉर्म होती हुई नजर आएगी, क्योंकि अब लगातार लोग फोकस कर रहे हैं क्लाउड बेस्ड बिजनेस का, ताकि कोई भी बंदा कहीं से भी काम कर सके। अगर हम दूसरी बात करें तो बैंकिंग फाइनेंशियल हो गया, लाइफ साइंस हो गया, एनर्जी, जिसका हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे कि कौन कंपनी कितना यहाँ पर पैसा देती हुई नज़र आती है। अगर हम बात करते हैं कि थोड़ी रिस्क की, कि कंपनी में क्या रिस्क हैं, तो रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन करके चीज़ें होती है जिसमें क्या होता है कि अब रोबोट इनके जो एग्जिस्टिंग वर्क, वर्कफोर्स है उसको पचास परसेंट से हटा के और वो, वो चीज़ें सब रोबोट करने लग जाएंगे। तो वहाँ पर एक थोड़ी सी लॉन्ग लॉन्ग टर्म रिस्क है जो कि लंबे टाइम में है, मतलब ऐसे नहीं होगा कि एक ही दिन में रोबोट सब चेंज कर देंगे, बट कंपनी लगातार इस पर भी फोकस कर रही है कि किस तरीके से रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन रिप्लेस कर देगा बहुत सारी चीज़ों को, तो उस पर भी कंपनी लगातार आर एन डी कर रही है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि लो एंट्री बैरियर है, क्योंकि बहुत ही कम कंपनीज है जो इस प्रोसेस में काम कर रही है और लगातार इसमें लोग एंट्री करते जा रहे हैं। अगर हम देखें तो बहुत सारी कंपनीज है जो डिजिटली अभी आप देखेंगे तो एजाइल होती जा रही है, और उसके चलते अगर हम देखें बिरला सॉफ्ट में कोई भी एंट्री बैरियर नहीं है, कोई भी आ सकता है, यहाँ पे कोई पेटेंट वेटेंट नहीं होता है। तो आप देख सकते हैं केवल आप, अ, अ, आपका जो बिजनेस है उसमें काफ़ी लोग एंट्री कर सकते हैं, जिससे मार्जिन आपके गिरते हुए नजर आ सकते हैं आने वाले समय में। वहीं अगर हम शॉर्ट टर्म रिस्क की बात करें तो मार्जिन की वॉलेटिलिटी हमेशा रहेगी, और साथ ही साथ अगर एट्रिशन रेट यहाँ बढ़ता हुआ नजर आता है, पीपल सेटिस्फाई नहीं होते हैं, एचआर यहाँ पे सेटिस्फाई नहीं होता है, तो कहीं ना कहीं आपको एक बहुत बड़ा सेटबैक आपको आने वाले फ्यूचर में देखने को मिल सकता है। सी के बिरला ग्रुप की अगर हम कंपनी की बात करते हैं तो यहाँ पर जो फोकस्ड है वो है कंप्यूटर प्रोग्रामिंग से लेकर कंसल्टेंसी से रिलेटेड, और जो बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती है वो जो मैन्युफैक्चरिंग एनर्जी उनके प्रोसेस को किस तरह से ऑटोमेट करें वो यहाँ पर फोकस किया जाता है। अगर कंपनी के रजिस्टर्ड ऑफिस की बात करें तो पुणे में है और दस हज़ार से ज़्यादा प्रोफेशनल कंपनी के साथ काम करते हैं। मेन जो रेवेन्यू है वो डिजिटल सर्विसेज का है, जो मैंने आपको बताया कि क्लाउड, ब्लॉकचेन और ऑटोमेशन का काम करते हैं। इसके अलावा कंपनी का जो इंटरप्राइज टेक्नोलॉजी सर्विसेज से रिलेटेड भी बहुत सारा काम है, जो एस ए पी इंप्लीमेंटेशन हो गया, माइक्रोसॉफ्ट एज्योर के साथ जो क्लाउड माइग्रेशन का काम हो गया। इसके अलावा जो मेन कंपनी का जो रेवेन्यू सोर्स है वो आता है यूएसए से, जहाँ से seventy seven percent of the client है जो कंपनी के यूएसए से निकल के आते हैं। अगर हम कंपनी के एनुअल रिपोर्ट देखते हैं तो एनुअल रिपोर्ट में आपको यहाँ पे साफ-साफ दिखाता हूँ मैं कि, अ, कंपनी का जो, जो डील्स विन है वो तो हमने देख ही लिया है। उसके अलावा कंपनी की जो अमिता बिरला है, जो अभी कंपनी के, अ, एमडी और सीईओ हैं, जो को चेयरमैन भी है बिरला सॉफ्टवेयर की, और साथ ही साथ कंपनी का जो चेयरमैन है, कंपनी के जो चेयरमैन है वो है चंद्रकांत बिरला, जबकि कंपनी के जो को कंपनी के बिरला सॉफ्ट की जो चेयरमैन है वो यहाँ पर अमिता बिरला है। तो सी के बिरला ग्रुप में चंद्रकांत बिरला है और सॉफ्ट बिरला सॉफ्ट में है जो अमिता बिरला है। I am so sorry, वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो गया, बट, अ, कंपनी की जो पूरी कंपनी की जो आपको मैं बता दूं ना कि पूरी जो वैल्यू चेन है, या आप देख सकते हैं के एम पी की जो पूरी डील्स है, आप देख सकते हैं ये जो है अशोक कुमार बरट जो सर्टिफाइड मीडिएटर हैं एम सी ए में, मतलब मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स में, Anant Talukar, I am so sorry अगर नाम मैं सही नहीं प्रोनाउंस कर पा रहा हूँ, तो ये हैं मेंबर्स रहे हैं कमिंस इंक ग्लोबल के, साथ साथ चेयरमैन और एमडी रहे हैं कमिंस ग्रुप के, टाटा कमिंस लिमिटेड में भी ये काम, अ, इन्होंने काम किया है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की बात करें तो अलका भरूचा जो कि बी ए ऑनर्स है, एल एल बी है, एल एल एम है, और साथ ही साथ कहीं ना कहीं मतलब सबका एक्सपीरियंस काफ़ी है। और I T Spain में नंदिता गुर्जर हो गए, और साथ ही साथ डी के हो गया जो कि सी ओ एंड एम डी है कंपनी के, with the masters degree in computers. तो ये आप देख सकते हैं कि हर बंदा है जो यहाँ पे, हर जो, अ, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है वो यहाँ पे बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस लेके आया हुआ है। एन्युटी रेवेन्यू आप देख सकते हैं सिक्सटी परसेंट से बढ़कर सेवेंटी परसेंट हो चुके हैं, जो मैंने आपको बताया कि काफ़ी, काफ़ी तेज़ कंपनी ग्रो कर रही है और जो कंपनी के जो हेड काउंट्स हैं, कंपनी के जो कस्टमर काउंट्स हैं, वो 378 से घटकर 291 हो चुके हैं, क्योंकि कंपनी फोकस कर रही है अपने टॉप क्लाइंट्स पे। और वो टॉप फाइव कस्टमर, ट्वेंटी ten customer, twenty customer से जो twenty one percent to revenue आता था, nineteen point eight percent revenue और nineteen point three percent revenue आता था, वो कंपनी ने और एग्जिस्टिंग इस इस करंट ईयर में काफ़ी तेज़ ग्रोथ किया है कि कंपनी फोकस करेगी जो एग्जिस्टिंग क्लाइंट है, जो फोकस्ड क्लाइंट है, जहाँ से रेवेन्यू आता है, वहाँ पर कंपनी फोकस करती हुई नजर आए। इसके अलावा अगर हम बात करें तो C K Birla group 2.4 billion dollar का कॉन्ग्लोमरेट है। और कंपनी के रेवेन्यू मैट्रिक्स की बात करें तो क्लाइंट की जियोग्राफी के हिसाब से अगर हम देखें तो मेन बिजनेस जो कंपनी का आता है वो अमेरिका से आता है 77.3%, और बाकी उसके बाद 13.4% यूरोप से, और बाकी 9.3% रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से। तो हमारे इंडिया से ना के बराबर बिजनेस आता है। तो आप ये देख सकते हैं कि जो सारी एग्जिस्टिंग अभी जो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की जो सारी चीज़ें हो रही है वो अभी अमेरिका और यूरोप में हो रही है। बट ये जो चीज़ है जो कंपनी काम करती है वो है, उसको हम बोल सकते हैं मेगा ट्रेंड। और अगर हम मेगा ट्रेंड की बात करें तो पहले जो लीगेसी बिजनेस हुआ करता था वो अगर हम दो हज़ार, दो हज़ार आपको उन्नीस सौ अट्ठानवे या निन्यानवे से बात करें या 2000 से हम अगर बात करें तो 2015 तक जो लीगेसी बिजनेस था वो काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रहा था। और आने वाले समय में इसी तरह ये मेगा ट्रेंड है। मेगा ट्रेंड मतलब कि आगे पिछले सालों से आ, मतलब जो 5 या 10 साल तक सस्टेन करती है जो चीज़ लगातार ग्रोथ के साथ, तो उसे बोलते हैं मेगा ट्रेंड। और अब हम देख सकते हैं डिजिटल जो ट्रांसफॉर्मेशन स्टार्ट हुआ है अभी यूएसए में और यूके में काफ़ी चल रहा है, और आने वाले समय में जो इमर्जिंग इकोनॉमीज़ है लाइक इंडिया हो गई, बांग्लादेश हो गई, या बहुत सारी और जो इमर्जिंग इकोनॉमीज़ हैं, वहाँ पर बहुत बड़ा बिजनेस होता हुआ नजर आएगा। तो हम देख सकते हैं कि जो बिरला सॉफ्ट के साथ अभी जो चल रहा है वो हमारे को आने वाले समय में 5 या 10 साल तक और देखने को मिलेगा, और वो ग्रोथ है जो सस्टेन करेगी। तो जब हम किसी भी इंडस्ट्री को एनालाइज करते हैं तो आपको हम ये देखते हैं कि भाई कौन सी कंपनी है जो मेगा ट्रेंड को फॉलो कर रही है, और वो आप देख सकते हैं बिरला सॉफ्ट उसमें काफ़ी फिट होती है, क्योंकि इनका एक भी जने से बहुत बड़ा कंसंट्रेशन नहीं है। मैन्युफैक्चरिंग में 41.3%, 18.1% BFSI में आते हैं, मतलब कि बैंकिंग एंड फाइनेंस सेक्टर में, 15% एनर्जी में, और 25% लाइफ साइंस से निकल के आता है कंपनी का इंडस्ट्री वर्टिकल। वहीं अगर हम बात करते हैं सर्विस ऑफरिंग की तो S A P implementation thirteen percent से निकल के आता है, जबकि सबसे बड़ा जो काम है वो है इंटीग्रेटेड इंटरप्राइज सोल्यूशन। पूरे जो बिजनेस के से रिलेटेड जो सारे सोल्यूशन है अगर वो कंपनी प्रोवाइड करती है, 31% का मार्केट वहाँ पर है। और वहीं डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की बात करें, जो मैं बता रहा हूँ आपको लगातार जो फोकस है वो है यहाँ पर डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन का, और वो यहाँ पर सबसे ज़्यादा रेवेन्यू दे रहा है 32.3%। और इमर्जिंग हॉरिजॉन्टल जिसमें बहुत सारी चीज़ें शामिल है, फ्रॉम प्रोसेस ऑटोमेशन से लेके बहुत सारी चीज़ें जिसमें आती है, इन सबको अगर छोड़ दे तो जो सारी जो कंपनी काम कर रही है उसमें इमर्जिंग हॉरिजॉन्टल में 23.1% का ग्रोथ आपको 23.1% का शेयर आपको देखने को मिल जाता है। क्लाइंट कंसंट्रेशन लगातार यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रोथ पे है। टॉप 5 क्लाइंट की बात करें तो 32%, टॉप 10 क्लाइंट 44.2% और टॉप 20 क्लाइंट से 58.7%, मतलब कि 60% रेवेन्यू कंपनी का टॉप 20 कस्टमर पे है जिन पे कंपनी का फोकस है।
पूरे फाइनेंशियल ईयर 2021 की बात करें तो यहाँ पे बहुत बढ़िया रेवेन्यू यहाँ पर निकल के आता है। आप देख सकते हैं तीन हज़ार पाँच सौ छप्पन करोड़, वहीं इबिटा 14.9 परसेंट का है जो कि बहुत ही अच्छा है। अगर हम देखते हैं हैप्पीएस्ट माइंड की तो हैप्पीएस्ट माइंड का थोड़ा बीस परसेंट के लमसम रहता है, बट यहाँ पर अच्छा क्यों है? क्योंकि उनका जो मार्जिन है वो इतना इंप्रूव इसलिए आता है क्योंकि उनका जो है टैक्स का अभी पेमेंट नहीं, जैसे इसमें तो टैक्स शामिल भी नहीं है, बट उनका जो है अब धीरे धीरे जो उनका भी रेवेन्यू यहाँ पर गिरता हुआ नजर आ रहा है क्योंकि अब उनकी जो ऑफरिंग है वो लगातार बढ़ने लग गई है और साथ ही साथ उनका जो गाइडेंस है उनका भी गाइडेंस इसी तरीके का है कि पंद्रह से बीस परसेंट के लमसम रहना चाहिए। वहीं अगर हम इनकी बात करें तो इन्होंने कहा है कि हम आ, हम अभी जो गाइडेंस दे रहे हैं ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू के लिए वो पंद्रह परसेंट से ऊपर रहना चाहिए, बट हम हमेशा ट्राई करेंगे कि हम पंद्रह परसेंट से ऊपर ही रहें। वहीं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स से फोर नाइन परसेंट की ग्रोथ नाइन परसेंट यहाँ पर निकल के आता है जो कि काफ़ी डिसेंट है इस तरह की कंपनी के लिए। हेड काउंट ग्यारह हज़ार प्रोफेशनल कंपनी के साथ शामिल है और लगातार इसमें ग्रोथ होती हुई नज़र आती है। वहीं नेटवर्थ की बात करें तो 2180 करोड़ की यहाँ पर नेटवर्थ कंपनी ने दी है। सर्विस लाइन में ERP, digital enterprise infrastructure and cloud technology के साथ साथ customer relationship management, testing, IT consulting शामिल है। इंडस्ट्री जो कैपेबिलिटीज़ लाइफ साइंस हो गई, बीएफएसआई हो गई, कम्युनिकेशन, मीडिया टेक्नोलॉजी, हर जगह कंपनी काम करती हुई नजर आती है और कहीं ना कहीं बहुत बड़ी डील्स कंपनी ने यहाँ पर विन की है। साथ ही साथ कहीं ना कहीं अकोमोडे जो कंपनी को है अवार्ड्स और रिकग्निशन भी काफ़ी मिलते हुए नजर आते हैं। अगर हम बात करते हैं कंपनी के कंपनी की ओवरव्यू की तो आप देख सकते हैं जो मैंने आपको पूरा बताया है वही यहाँ पर चीज़ें लिखी हुई है कि कंपनी यहाँ पर फोकस करती है माइग्रेशन वाली सर्विसेज से रिलेटेड और क्लाउड माइग्रेशन जो होता है उससे related S A P implementation, Microsoft, Amazon web services, Google cloud, Salesforce वाले सर्विसेज से रिलेटेड कंपनी काम करती हुई नजर आती है। वहीं एक और चीज़ जो है वो कंपनी लगातार फोकस कर रही है न्यू हायरिंग पे, क्योंकि देखो कोई भी आईटी इंडस्ट्री होती है उसमें सबसे ज़्यादा बड़ी कॉस्ट होती है वो एचआर की होती है और वो यहाँ पर आप देख सकते हैं one lakh thirty eight thousand new hiring company ने फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी वन में की है और आगे आने वाले समय में और बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो डिजिटल जो टैलेंट पूल है इज एक्सपेक्टेड टू क्रॉस करीबन 1.17 मिलियन, जो कि 32% से ग्रो कर रहा है और उसके चलते ही यहाँ पे कंपनी लगातार अपनी जो प्रोसेस है उसको अच्छा और सुदृढ़ करती हुई नजर आ रही है। इसके अलावा जो 80% है year on year cloud adoption में यहाँ पर बहुत ही तेज ग्रोथ क्लाउड अडॉप्शन में चल रही है। छोटे छोटे बिजनेस भी अपने पूरे पूरे बिजनेस को यहाँ पर कहीं ना कहीं चेंज करते हुए नजर आ रहे हैं क्लाउड पे, ताकि कोई भी बंदा कहीं से भी काम कर सके और सारी जो चीज़ें हैं वो आपको कहीं से भी एक्सेस हो सके। और इंडिया की जो टेक है कंट्रीब्यूशन वो अगर डिस्पाइट 2020 के हेडविंड की बात करें तो भी यहाँ पर 8% से रिलेटिव शेयर नेशनल जीडीपी में देती हुई नजर आती है और 52% ऑफ शेयर है जो सर्विस एक्सपोर्ट करता है और 50% शेयर है टोटल एफडीआई में। तो आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा मार्जिन और कितनी बड़ी कितने सारे लोग लगे हुए हैं पूरी इस इंडस्ट्री में जो आपको आने वाले समय में ग्रोथ देंगे।
कुछ जो चीज़ें हैं जो आपको हाईलाइट्स 2021 के मैं आपको बता देता हूँ कि कंपनी का जो एन्यूटी बिजनेस है, क्योंकि एन्यूटी बिजनेस है जो 60 से 70 परसेंट ग्रो हुआ। डेली सेल्स आउटस्टैंडिंग क्या होता है कि कितना पैसा कब से रोटेट होगा, तो वो यहाँ पे आपका लोएस्ट कंपनी ने दिया है 56 डेज़ का, जो कि 16 डेज़ का इंप्रूवमेंट कंपनी ने किया है, जो काफ़ी बड़ा इंप्रूवमेंट है डेली सेल्स आउटस्टैंडिंग, जिससे कि क्या होता है ना कि पैसे का फ्लो बना हुआ रहता है। कैश बैलेंस क्रॉस की बात करें तो दस हज़ार मिलियन से बढ़कर ग्यारह हज़ार एक सौ नवासी मिलियन है, ताकि कंपनी और दूसरी चीज़ें फोकस कर सके। बिरला सॉफ्ट का टीसीवी डील्स विन की बात करें तो ट्रिपल एट मिलियन डॉलर है, जो कि thirty two thirty two percent यहाँ पर कंपनी ने ग्रोथ की है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। एक बहुत बड़ी ग्रोथ है आफ्टर द मर्जर, और इसके चलते यहाँ पर कंपनी को कंपनी के जो मार्जिन भी हैं वो भी बने रहेंगे, और साथ ही साथ कई नई नई और डील्स यहाँ पर मेरे को लगता है आने वाले समय में देखने को मिलेगी। यूटिलाइजेशन की जो बात करें अगर हम तो एट्टी पॉइंट नाइन परसेंट से बढ़कर eighty two point eight percent हो चुका है, मतलब कि कंपनी का जो एक आदमी है जो अगर काम करता है तो 100 घंटे अगर काम करता है तो 80 घंटे वो प्रोडक्टिव काम कर रहा है, और वो बढ़कर 82 हो चुका है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कंपनी को आगे आने वाले समय में ग्रो करेगी। ये हो जाता है बिजनेस की बात। अब आ जाते हैं कंपनी के चार्ट पे। अगर हम वीकली चार्ट देखते हैं जब से कंपनी लिस्ट हुई है तो आप देख सकते हैं एक बहुत ही बड़ा जंप हमारे को लास्ट ईयर देखने को मिला था। और डिजिटल अगर हम बात करें, डिजिटल कोई भी बिजनेस था उसमें बहुत बड़ा जंप देखने को मिला था लास्ट ईयर, और उसके चलते अगर हम यहाँ देखें तो अभी शेयर चार सौ इक्कीस रुपये पे ट्रेड कर रहा है। बट अगर हम देखते हैं यहाँ पर जो ग्रोथ आई है जो पिछले अप्रैल मई जून में आई है, वो एक बहुत ही बड़ी ग्रोथ है, और जो कंपनी ने गाइडेंस दिया है वो लगभग कंपनी ने कंप्लीट भी किया है, और आने वाले समय में भी यहाँ पर वो जो गाइडेंस है वो कंप्लीट होता हुआ नजर आ रहा है। अगर हम बात करते हैं ब्रेकआउट लेवल की, तो ब्रेकआउट आप देख सकते हैं ये है एक फ्लैग पैटर्न जो आपको मैंने बहुत सारे बिजनेसेस में दिखाया है, और वो यहाँ पर कहीं ना कहीं ब्रेकआउट देगा कंपनी को चार सौ चालीस रुपये के लमसम। चार सौ चालीस भी नहीं, आप देख सकते हैं जो ये अभी बना हुआ है चार सौ बीस या चार सौ तीस रुपये का लेवल, जब चार सौ तीस रुपये का लेवल है तो यहाँ पर अगर एक अच्छा वॉल्यूम बनता है तो आपको यहाँ पर वॉल्यूम पे भी फोकस करना है। वॉल्यूम में ऐड कर देता हूँ, तो आप वॉल्यूम के यहाँ पर आइकन देख सकते हैं कि वॉल्यूम जो है यहाँ पर अभी इतना नहीं है, बट अगर हम यहाँ पे अगर एक अच्छा वॉल्यूम आपको देखने को मिल जाता है और यहाँ से एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिलता है तो ये एक बहुत ही अच्छा साइन होगा, क्योंकि आप देख सकते हैं कि कंपनी लगातार आप देख सकते हैं एक अच्छा मोमेंटम है, फिर थोड़ा फिर थोड़ा कंसोलिडेशन, फिर मोमेंटम, फिर कंसोलिडेशन, और फिर यहाँ से भी आपको एक मोमेंटम अच्छा देखने को मिलेगा। और उसके चलते शेयर का जो टारगेट वन है फॉर शॉर्ट टर्म अगर मैं बात करूँ तो पाँच सौ रुपये का टारगेट वन रहेगा, और टारगेट टू रहेगा मेरा आ, वो होगा छः सौ रुपये का। थोड़ा सा लंबा टारगेट दे रहे हैं बट छः सौ रुपये का लेवल्स आपको टच करते हुए नजर आएंगे, क्योंकि जो गाइडेंस जो मेरे को सबसे फेवरेट लगा है। इसके अलावा कंपनी का मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है, पूरा एक्सपीरियंस मैनेजमेंट है। इसके अलावा एक और चीज़ है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन एक मेगा ट्रेंड है। तो लॉन्ग टर्म के लिए मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए शेयर है जो बेस्ट शेयर है, और लॉन्ग टर्म में आपको कितना टारगेट यहाँ पर मिलेगा वो आप सोच के हैरान हो जाएंगे। हज़ार रुपये का टारगेट मैं दे रहा हूँ, हज़ार रुपये का एक बहुत लंबा टारगेट है जो आपको एक से दो साल, दो साल भी बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि आ, क्या होता है ना कि कुछ ना कुछ चीज़ें चलती रहती है, एच आर एट्रिशन और ये सब चीज़ें, और बहुत सारी अनसर्टेनिटी भी है मार्केट में, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें और भी चल रही है। तो हम हज़ार रुपये का टारगेट है वो वन टू टू ईयर दे रहे हैं। ऐसा नहीं है कि एक साल में नहीं आ सकता, एक साल में भी आ सकता है, छः महीने में भी आ सकता है। बट आप देख सकते हैं कि ग्रोथ बहुत है इस बिजनेस में और ये एक मेगा ट्रेंड का पार्ट है। तो मेगा ट्रेंड का पार्ट होता है तो हर पूरी इंडस्ट्री अगर वहाँ पर बीस चालीस तीस परसेंट से ग्रो कर रही है तो आपको तो अगर आप थोड़े से भी एजाइल होंगे तो आप यहाँ पे तीस से चालीस परसेंट ग्रो करेंगे और वो आपको दिख रहा है। अगर हम स्टॉक की बात करें तो स्टॉक ने कितना अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। अगर हम ट्वेंटी ट्वेंटी के से बात करें तो आप यहाँ देख सकते हैं कि अस्सी या सौ रुपये का था और वहाँ से चार सौ रुपये हो चुका है, करीबन करीबन पाँच गुना हो चुका है शेयर। और अब यहाँ से भी बहुत बड़ी ग्रोथ बाकी है। तो आप इसको थोड़ा स्टेगर्ड बाइंग करें, बट हर लेवल पे थोड़ी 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 बाइंग करते हुए चलें। आपको मैं कह रहा हूँ हज़ार रुपये का टारगेट एक से दो साल में देखने को मिलेगा। तो आप एक ऐसे नहीं लिखें कि आज बाई कर लें या कल बाई कर लें, लोग बहुत सारे कमेंट करते हैं आज बाई कर लें कल बाई कर लें। ये कोई भी एजुकेशनल वीडियो है आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए, एक हमारा टेंटेटिव हमारी जो फीलिंग है वो मैंने आपको बताई है। बाकी अगर आपको लगता है तो शेयर करें ताकि दूसरे लोगों को भी हेल्प हो सके। और बहुत सारा डिटेल्ड अंडरस्टैंडिंग और बहुत सारा टाइम लगता है ये सब चीज़ें पढ़ने में और बनाने में। तो यार चैनल को लाइक करें, बनाना जाएँ, सब्सक्राइब करें चैनल को ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये बात पहुँचे। और अभी तक अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो कमेंट करने ना भूलें कि अब नया वीडियो हम किस पर लेके आए हैं। Thank you so much.